नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। देखिए study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
दोस्तों, इंदौर के होलकर को देखने के बाद अब यहाँ पर हम देखने वाले हैं सिंधिया राजवंश के बारे में, जो कि ग्वालियर क्षेत्र में ज़्यादा फैले हुए थे, लेकिन उसके अलावा इनका मूल स्थान कौन सा था या इसके संस्थापक कौन से थे, यह हम देखने वाले हैं। शुरुआत कहाँ से होती है? तो देखिए, इसमें शुरुआत होती है 1731 से। हालाँकि ये चीज़ें पीछे से चल रही थी, इसीलिए पीछे की भी डेट दी हुई है। यहाँ ये कहा गया कि 1731 में मालवा का एक हिस्सा, मालवा जो क्षेत्र था उसका एक हिस्सा सिंधिया को मिलता है और इसके शासक राणोजी सिंधिया थे, इसलिए इस वंश की स्थापना का श्रेय उन्हें ही दिया जाता है, मतलब यही मूल संस्थापक माने जाते हैं। अब यहाँ पर बात की जा रही है 1729 का जो अजमेरा का युद्ध था, तो उसमें राणोजी ने बहुत ही अतुलित शौर्य का परिचय दिया था और इसका परिणाम ये होता है कि जो पुणे के दरबार की पेशवाई थी, जो कि पेशवा का पद वहाँ पर हुआ करता था और ये सर्वोच्च पद होता था, पहले के समय में छत्रपति ये सर्वोच्च पद होता था, लेकिन शिवाजी महाराज के बाद ये परंपरा बहुत लंबे समय तक नहीं चल पाती है और पेशवाई का साम्राज्य स्थापित हो जाता है। तो ये पेशवा जो मान्यता दे देते थे वो सर्वमान्य होती थी, मतलब पूरी जो मराठा हुकूमत थी वो इसी को एक्सेप्ट करती थी। तो पेशवा ने क्या किया, इन्हें होलकर के सम्मान मान सम्मान दिया, मतलब होलकर जो थे इंदौर के, उनके बराबर इन्हें यहाँ पे आदर सत्कार और सम्मान प्राप्त होता है। ये कुछ जानकारियां आपने देखी। इसके बाद देखिए इसमें कुछ और बातें कही गई हैं। यहाँ पर कहा गया कि उज्जैन, शाजापुर और सुजावलपुर आदि का जो क्षेत्र है ये इन्हें पेशवा के द्वारा या ऐसे भी मतलब इनके अधिकार के चलते प्राप्त हो गया। यहाँ तक सब ठीक दिखाई देता है। उसके बाद सत्रह की बात कर लेते हैं। तो सत्रह में आय के बंटवारे को लेकर जो स्थितियां पैदा होती हैं उसमें पेशवाई को छियालीस प्रतिशत, पेशवाई जो थी उसका शेयर इसमें कितना था, 46 परसेंट था, और सिंधिया और होलकर जो थे वो 21-21 प्रतिशत के भागीदार बनते थे। मतलब जो बड़ा हिस्सा था वो पेशवा ले लेते थे और जो बचता था उसमें आधा आधा विभाजन हो जाता था सिंधिया और होलकर का। तो ये आपने देखा। इसके बाद आगे चलते हैं, मतलब कहने का तात्पर्य यहाँ पर ये शेयर नहीं पूछेगा, यहाँ बताने का कुल मकसद ये है कि सिंधिया और होलकर को एक बराबर दर्जा प्राप्त था। अब इसके बाद यहाँ पर 1745 की बात की जा रही है, तो 1745 में राणोजी सिंधिया जो थे उनका देहावसान हो जाता है। ये काफ़ी ज़्यादा प्रतापी थे, इनकी वीरता की जो यहाँ पे बदौलत होती है पेशवा इनसे प्रभावित होते हैं। अब इनके बाद जो अगले पेशवा बनते हैं, माफ कीजिएगा, अगले जो इसमें महाराज बनते हैं वो है महादजी सिंधिया। राणोजी के बाद जो अगले राजा बनते हैं सिंधिया राजवंश में वो कौन से हैं? ये महादजी सिंधिया हैं और ये इस वंश में सबसे प्रतापी राजा सिद्ध होते हैं। सत्रह सौ इकसठ की अगर बात की जाए तो पानीपत के युद्ध में ये पलायन करने के लिए विवश हो जाते हैं। तो पानीपत का युद्ध थोड़ा दूसरे ढंग का था, बाहरी शक्ति के सामने मराठे टिक नहीं पाते हैं और टिके बखूबी होते हैं, लेकिन आंतरिक फूट के शिकार रहते हैं। मतलब अंदर ही ये लोग लड़ने झगड़ने में इतने व्यस्त हो जाते हैं कि बाहरी जो ताकतें हैं वो इन्हें कमजोर करने लगती हैं। अंदर से अगर आप कमजोर नहीं रहेंगे तो बाहर से आपको कोई हिला नहीं सकता। लेकिन यहाँ मराठों के साथ सबसे बड़ी कमी यही हो गई थी। शिवाजी महाराज ने जो इकट्ठा किया था सबको, मतलब एकत्र करके एक अखंड शक्ति का रूप दिया था, वो यहाँ पर छिन्न भिन्न होती दिखाई दे रही थी।
तो कुल मिलाकर पानीपत का जो तीसरा युद्ध था वो इनके पतन का कारण बनता है। लेकिन यहाँ पतन तो हो जाता है, परंतु महाराज जो महादजी सिंधिया है, यानी महाराज महादजी सिंधिया हैं, ये वहाँ से पलायन कर जाते हैं और इन्होंने मतलब महादजी ने लोकेंद्र सिंह जाट को हराकर ग्वालियर का किला छीन लिया। चूंकि इन्हें अपना क्षेत्र छोड़ना पड़ता है तो ऐसी कंडीशन में इन्हें रहने के लिए कोई ठिकाना चाहिए। तो इन्होंने क्या किया, जो यहाँ पे जाट राजा है लोकेंद्र सिंह, उनको पराजित करके ग्वालियर का किला छीन लिया। तो ग्वालियर का किला तभी से इनके कब्जे में, मतलब सिंधिया लोगों के कब्जे में। अब इसके बाद ये डेट देख लीजिएगा, सत्रह सौ पैंसठ। महादजी वीर योद्धा और कुशल राजा थे। एक युद्ध में पराजित होने से राजा कायर नहीं सिद्ध हो जाता, ये निश्चित रूप से बहादुर योद्धा थे, एक वीरोत्तम पुरुष थे। अब इसके बाद देखिए, दिल्ली के मुगल तख्त पर शाह आलम को बैठाकर उस पर अपना नियंत्रण रखा था। मतलब यहाँ आप देख लीजिए, महादजी सिंधिया ने ग्वालियर पर अपने साम्राज्य की स्थापना की थी और उन्होंने दिल्ली के मुगल तख्त पर शाह आलम को बैठाकर अपना कंट्रोल वहां पर बनाए रखा था। शाह आलम ने इन्हें अपना प्रधानमंत्री पद दिया था। यहाँ तक आप देख रहे हैं, और महादजी सिंधिया तक सब कुछ एकदम बढ़िया चलता रहता है। इसके बाद सत्रह सौ चौरानवे की बात करें तो दौलत राव सिंधिया ये महादजी के बाद में यहाँ पे एक उत्तराधिकारी के तौर पे सामने आते हैं और ग्वालियर को ही अपनी राजधानी बनाते हैं। ये बड़ी बात है। दौलत राव सिंधिया क्या करते हैं, ये ग्वालियर को अपनी राजधानी बनाते हैं। अब इसके बाद देखिए, जाकोजी, जयाजी राव, माधव राव प्रथम, जीवाजी आदि ये सब शासक बनते हैं। मतलब ये क्रमवार तरीके से जो सक्सेसर है उनके नाम है। जीवाजी के समय में मध्य भारत के राजाओं का एक संघ बनता है। जीवाजी सिंधिया जो थे उनके समय में मध्य भारत के राजाओं का एक संघ बनता है और इसे मध्य भारत का ही नाम देकर भारत संघ में विलय का प्रस्ताव स्वीकृत होता है। विलय पत्र पर हस्ताक्षर किए जाते हैं देशी रियासतों के द्वारा, मतलब उनके रिप्रेजेंटेटिव के द्वारा, तो ये काम होता है। और इसमें आप देख रहे हैं कि 18 मई 1948 में मध्य भारत के राजप्रमुख के रूप में जीवाजी राव सिंधिया ने शपथ ली थी। जीवाजी की आयु कम थी और उनके वयस्क होने तक प्रशासन संभालने के लिए महारानी की अध्यक्षता में काउंसिल ऑफ एजेंसी का गठन किया गया था। इसको ध्यान दीजिएगा, ये नवीनतम बात। इसके बाद महाराजा जीवाजी सिंधिया का विवाह विजया राजे से हुआ था, जो कि मध्यप्रदेश के सागर जिले के, सागर जिले की निवासी थी। अब इसमें आगे आप देख रहे हैं किताब का वर्णन है, मतलब जीवाजी राव सिंधिया का विवाह हुआ था विजया राजे सिंधिया से, तो ये राजा और रानी का नाम जान लीजिए। अब यहाँ पर एक किताब का नाम लिया गया है, एक रानी ऐसी भी, तो यह राजमाता विजया राजे की जीवनी है और इसकी जो लेखिका है वो मृदुला सिन्हा है। ये मृदुला सिंह है, यहाँ पे सिंह लिखा हुआ है, ये सिंध नहीं होगा, सिंह होगा, ठीक है। तो मृदुला सिंह इसकी लेखिका है और किताब का नाम आप देख रहे हैं। सिंधिया घराने की वीरता पर कलंक तब लगता है, अब यहाँ देखिए जो असली बात लोग इनके ऊपर अंगुली उठाते हैं, कारण क्या है? वीरता पर कलंक तब लगता है जब अठारह सौ सत्तावन में ये अंग्रेजों के साथ हो जाते हैं, मतलब अपनी सुरक्षा हेतु और अपने फायदे के लिए ये अंग्रेजों की तरफ यानी ब्रिटिशों के पक्ष में चले जाते हैं। और उसके बाद आप देख रहे हैं रानी लक्ष्मीबाई, नाना साहेब और तात्या का सहयोगी बनना इन्होंने अस्वीकार कर दिया। थे सभी मराठे ही, लेकिन अपने ही भाइयों के सगे नहीं हुए। और इस व्यवहार को वीरांगना कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने अपनी प्रसिद्ध कविता जो झांसी की रानी नाम की उनकी कविता है, दो कविताएं हैं तो उसमें छोटी वाली नहीं जो बड़ी वाली है, जो झांसी के किले पर शिलालेख में दर्ज है, उस कविता में लिखा था। तो पूरी कविता यहाँ संभव नहीं है, जो उसकी पंक्तियां थी उसमें उन्होंने लिखा कि अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी, तो ये बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, यही वाली कविता है। ठीक है, तो उसी की ये पंक्तियां हैं और इससे सिंधिया की जो गद्दारी है वो दिखाई देती है। तो ये एक का काम था और यहाँ आप देख रहे हैं कि ये 1857 का समय था। इसके बाद मई 1948 में पंडित नेहरू ने मध्य भा-, मध्य भारत के राज प्रमुख के रूप में जीवाजी राव को शपथ दिलाई थी, ये आपने देखा। और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ग्वालियर के राजा जीवाजी थे और उन्होंने यहाँ देखिए जीवाजी के नाम से कई सारे राजा हुए हैं, ये नहीं कि कोई एक ही शासक था। तो ये मत समझिएगा कि जो यहाँ पे आज़ादी के समय जीवाजी थे वो अठारह सौ सत्तावन में भी जिंदा थे, ये संभव नहीं है। तो इसलिए आप यहाँ देख लीजिए जो उस समय राजा थे वो जीवाजी थे और इन्होंने अंग्रेजों की तरफ जाना ज़्यादा उचित समझा। सिंधिया वंश के अंतिम शासकों ने लंदन से ग्वालियर पर शासन किया, मतलब ये यहाँ पर रहने के लिए उतने उत्सुक नहीं थे, ये लंदन से अपना शासन कंट्रोल करते थे। अंतिम सिंधिया जॉर्ज जीवाजीराव, यहाँ देखिए जो, अ, मूल जीवाजीराव सिंधिया थे वो 1857 के रिवॉल्ट के समय थे और जॉर्ज जीवाजीराव ये अंतिम सिंधिया कहे जाते हैं और उनके समय में ग्वालियर रियासत का 1948 में भारत संघ में विलय कर लिया गया। जॉर्ज जीवाजीराव ने राजप्रमुख के रूप में 1956 तक मध्य भारत प्रांत पर शासन किया और 1956 में आप जानते ही हैं कि मध्यप्रदेश राज्य का पुनर्गठन होता है और वर्तमान स्वरूप में वो हमारे सामने आता है। तो ये हमने एक राजवंश को देखा जो कि थे सिंधिया, और उससे पहले हमने होलकरों को देखा। तो ये दोनों मराठाओं की ही उपशाखाएं थी जो कि मध्यप्रदेश में आकर बस गई थी। अब यहाँ पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं ग्वालियर रियासत की। तो देखिए गुप्तेश्वर, ग्वालियर का जो मूल नाम है वो दिया हुआ है गुप्तेश्वर, हालांकि और भी नाम इसके साथ जोड़े जाते हैं। इसके उत्खनन के, अ, का जो क्षेत्र है वहां से अगर देखा जाए तो यहाँ से मानव के निवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। उत्खनन का जो यहाँ पे काम हुआ था या कार्य हुआ था उससे मानव के निवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं और ये 40 से पचास हजार साल पुराने हैं। ऐतरेय ब्राह्मण नाम का जो वैदिक ग्रंथ है, मतलब जैसे आप देखते हैं ना वेद होते हैं तो उनको भली भांति समझने के लिए सरल भाषा में ब्राह्मण ग्रंथों की रचना की जाती है। तो ऐतरेय ब्राह्मण में मध्यप्रदेश का उल्लेख प्राप्त होता है और उसमें यह भी जिक्र है कि ग्वालियर इसी का हिस्सा था। मध्यप्रदेश के नाम से नहीं, मध्य क्षेत्र के नाम से या मध्य स्थान के नाम से उल्लेख प्राप्त है और इसमें ग्वालियर को इसके हिस्से के तौर पर स्वीकार किया गया है। तो इतनी प्राचीन मान्यता इसे प्राप्त है। और नागवंशीय राजाओं ने इस क्षेत्र पर काफी लंबे समय तक शासन किया था और पद्मावती क्षेत्र जो था उसको अपनी राजधानी बनाया था। ग्वालियर अभिलेख में हूणों के राज्य का भी पता चलता है, तो हूणों के बारे में हमने पीछे पर्याप्त चर्चा कर ली है। पिछला जो वीडियो लेक्चर है उसको देखिएगा, उसमें हूणों और जितने भी क्रमबद्ध तरीके से यहाँ डायनेस्टीज रूल करती हैं लगभग सभी के बारे में हमने देखा है। और हूणों का राजा यहाँ पर मुख्य रो-, रूप से अगर देखा जाए, वैसे तो जो सक्सेसर थे उन्हें आपने देखा ही है, मिहिरकुल था। राष्ट्रकूटों ने प्रतिहारों को हराकर तेली मंदिर का निर्माण करवाया था और चंदेलों ने जो क-, अ, कच्छ पटस था उसको ग्वालियर में अपना प्रशासक बनाया था। और इसी ने सास बहू नाम का जो मंदिर है और कनक मठ, ये सब जो स्थापत्य है इनका निर्माण करवाया था। तो किसने क्या बनवाया था इसे पूछा जा सकता है। इसके बाद यहाँ पर तोमर राजवंश की चर्चा करें तो अनंग तोमर ने दिल्ली का क्षेत्र अपने अधिकार में ले लिया था और उसके वंशज वीर सिंह ने तेरह सौ चौरानवे में, ये समय याद रखिएगा तेरह सौ चौरानवे, इसमें तोमर वंश की स्थापना ग्वालियर में की थी। तोमर वंश की स्थापना ग्वालियर में किसने की थी? ये वीर सिंह ने की थी। हालांकि इसमें तोमर वंश के जो मूल, अ, संस्थापक देखे जा रहे हैं वो अनंग तोमर।
इब्राहिम लोदी ने विक्रमाजीत से ग्वालियर को छीन लिया था और फिर यह मुगलों के अधीन हो गया। मतलब इब्राहिम लोदी ये सल्तनत काल का अंतिम शासक है, तो उसके बाद मुगलों का ही पूरा कब्जा होता है, तो मुगल इस पर अपना पूरा अधिकार कर लेते हैं। राणोजी ग्वालियर के प्रथम मराठा सरदार बनते हैं। ये सिंधिया राजवंश के पहले मराठा सरदार बनते हैं। और महादजी सिंधिया ने ग्वालियर को जाटों से छीना था। आपने देखा कि पानीपत का जो तीसरा युद्ध होता है उसमें ये पलायन करने के लिए विवश हो जाते हैं, क्योंकि तत्कालीन परिस्थितियां ऐसी थी। ऐसा नहीं था कि ये कायरता दिखाते हैं, वहाँ बहुत ही वीरता के साथ लड़ते हैं, लेकिन अंत में वहाँ से भागने के लिए मजबूर होना पड़ता है अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए। तो यहाँ आकर ये जाटों से अपना ग्वालियर वाला जो क्षेत्र है उसको छीनकर उस पर अपना राज्य स्थापित करते हैं। ये आपने देखा। अब इसके बाद यहाँ पर जो कि जिक्र हुआ है 1857 के रिवॉल्ट का, तो उसको देखे बिना हम आगे नहीं चल सकते। अब हमें यहाँ पर देखना है कि 1857 में मध्य प्रदेश के वीर योद्धा कौन-कौन से थे, मतलब विद्रोही नेताओं को हम देखने वाले हैं और उनसे संबंधित जो तथ्य हैं उनको भी आप इस सारणी के माध्यम से देखेंगे। तो शुरुआत होती है शंकर शाह यानी शकीर शाह से। यहाँ आप देख लीजिए, पहला शंकर शाह या शकीर शाह, यही नाम है। गढ़मंडला की स्वाधीनता हेतु, जो गोंडवाना कहा जाता है वही क्षेत्र गढ़मंडला या गढ़कटंगा कहा जाता था पहले के समय में। फिलहाल गढ़मंडला की स्वाधीनता हेतु यह और इसके पुत्र ने शस्त्र धारण किया और बाद में इन्हें तोप से उड़वा दिया गया। तो क्रांतिकारियों के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव होता था। शेख रमजान की अगर बात करें तो सागर क्षेत्र में इन्होंने बगावत की थी और इन्होंने घुड़सवारी की, घुड़सवारों की एक टुकड़ी के साथ विद्रोह कर दिया था। राजा ठाकुर प्रसाद को अगर देखा जाए तो ये किशोर वय थे, मतलब अभी इनकी आयु काफी कम थी, और राघवगढ़ से इन्होंने विद्रोह किया था और अंत में इन्हें आजीवन कारावास दे दिया जाता है, अर्थात झेलना पड़ता है। श्री बहादुर और देवी सिंह, तो ये मंडला से विद्रोह करते हैं, फांसी की सजा इनको होती है। शहादत खां को अगर देखा जाए तो इंदौर महू छावनी जो है वहां से ये विद्रोह करते हैं। झांसी की रानी, हालांकि लक्ष्मीबाई का संबंध मध्य प्रदेश से कुछ खास तो जोड़ा नहीं जा सकता, लेकिन इस क्षेत्र से आप जोड़कर इसलिए देख सकते हैं क्योंकि मराठाओं से तो संबंध था ही, और वही आप देख रहे हैं। हालांकि क्षेत्र जो था वो झांसी यूपी का हिस्सा था, परंतु कालपी में, कालपी वाला जो क्षेत्र है वहां पर रानी लक्ष्मीबाई और तात्या टोपे की जो संयुक्त सेना थी उसने यूरोज को छठी का दूध याद दिला दिया। छठी का दूध याद दिलाना मैंने बहुत तकलीफ उठाने के लिए मजबूर कर दिया। भले ही ये पराजित हो जाते हैं या पलायन को विवश हो जाते हैं या मारे जाते हैं, वो अलग बात है, लेकिन मायने ये रखता है कि कितनी वीरता के साथ इन्होंने युद्ध किया, तो उसमें कोई संदेह नहीं था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अगले हिस्से को देख लेते हैं। तो यहाँ पर सुरेंद्र राय इनका नाम आता है। संबलपुर यानी छत्तीसगढ़ के ये शासक थे, अभी वर्तमान में ये छत्तीसगढ़ का हिस्सा है। महान योद्धा थे जो कि अंततः, अंत तक अंग्रेजों के साथ लोहा लेते रहे, मतलब अंत तक ये हथियार नहीं डालते। इसके बाद आप तात्या टोपे को देख रहे हैं। झांसी, ग्वालियर और कानपुर ये पूरा इनका कार्य क्षेत्र था, मतलब ये टहल टहल कर कार्य करते थे, एक स्थान पर स्थिर नहीं रहते थे, जहां सपोर्ट की आवश्यकता होती थी वहां पहुंच जाते थे। और लक्ष्मीबाई के ये गुरु थे। तो नाना साहेब के साथ मिलकर इन्होंने संग्राम को जारी रखा। बेजोड़ योद्धा थे, मणिकर्णिका के गुरुदेव थे। धोखे से पकड़कर शिवपुरी में इन्हें फांसी दी गई और ये बात है अठारह सौ उनसठ की। धोखा ही तो होता था, सामने से कोई वार नहीं करता था, सब छिप कर वार करने वाले होते थे, अपने ही यहाँ पर गद्दार थे। इसके बाद भीमा नायक को देखिएगा।
भीमा नायक मंडलेश्वर से क्रांति की कमान संभालते हैं। ये उज्जैन वाला क्षेत्र है और निमाड़ में जनजातीय विद्रोह का भी नेतृत्व करते हैं। तो ये दोनों चीजें इनके बारे में आप देख सकते हैं। इसके बाद झलकारी, चूंकि लक्ष्मीबाई का जिक्र आया है तो झलकारी को भी देख लेते हैं। ये लक्ष्मीबाई की डुप्लीकेट थी, मतलब मिलती जुलती कदकाठी थी और ये अंगरक्षिका के तौर पे या साथ में सहायिका के तौर पे रानी लक्ष्मीबाई के रहती थी। कुछ लोग कहते हैं कि ग्रामीण महिला थी। अंत में होता क्या है कि ये लक्ष्मीबाई को जो फाइनल यहाँ बैटल होता है उसमें सपोर्ट करती हैं, युद्ध में सहयोग करती हैं और उनका छद्म रूप धारण करती हैं और अंग्रेजों को बेवकूफ़ बनाती हैं कि वही लक्ष्मीबाई। और ऐसे में रानी वहां से निकलने में सफल हो जाती हैं। और अंत में जब इन्हें ये लगता है कि अंग्रेज इन्हें चारों ओर, चारों ओर से घेर चुके हैं, क्योंकि अंग्रेज इतने ज़्यादा मतलब चेहरा पढ़ने वाले तो थे नहीं, तो वो रानी को इतना बढ़िया से पहचानते नहीं थे, बस दूर से देखा था। तो ऐसे में वो झलकारी और लक्ष्मीबाई में कोई खास अंतर कर नहीं पाते हैं, लेकिन अंत में उन्हें असलियत का भान होता है तो वो मारने को तैयार हो जाते हैं, घेर लेते हैं और ऐसे में अपनी अस्मिता की रक्षा के लिए खुद ही आत्मघात कर लेती। इसके बाद टंटिया भील को आप देख रहे हैं, अच्छा नाम है। खरगोन का जो वीरी ग्राम है वहां पे इनका जन्म होता है और डेट आप देख लीजिए उन्नीस, ये 1842 की है। टंटिया अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह था उसमें खरगोन से भागीदार बनते हैं, खरगोन से अपना हिस्सा लेते हैं उसमें, और अंततः बहन से राखी बंधवाते समय इन्हें गिरफ्तार किया जाता है। कितनी विडंबना वाली बात है। और अंत में 1888 में फांसी दे दी जाती है। तो ये इनका नतीजा था, मतलब किसी को भी यहाँ पे सुख की सेज तो नसीब हुई नहीं, संघर्ष का पूरा जीवन था, कांटों की राह, राह थी यहाँ पे और अंत में सूली सामने थी, तो यही होता था। लेकिन जो यश इन्होंने कमाया वो आज के समय में किसी के लिए भी दुर्लभ है। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ कुछ और बातें कही गई हैं। तो 1818 में कैप्टन स्टीवर्ड और भोपाल के नवाब नजरुद्दौला नजर खान के बीच में रायसेन में एक समझौता होता है और इसके अंतर्गत क्या होता है तो अंग्रेजों ने सीहोर में अपनी छावनी कायम की और इसके बाद आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मैडाक को पॉलिटिकल एजेंट नियुक्त किया। ये जो नवाब थे यहाँ अंग्रेजों के सामने थोड़े से नतमस्तक हो जाते हैं। परिणाम ये होता है कि सीहोर में ये छावनी कायम करने में सफल हो जाते हैं और ये डेट है 1818 की। इसके बाद देखिए जिसके नियंत्रण में 1000 संख्या वाली फौज रखी गई थी। ये जो मैडाक था ये पॉलिटिकल एजेंट था और इसके पास एक सचल दस्ता या आप कह सकते हैं कि सेना होती थी जो कि हथियारबंद होती थी और करीब हजार की संख्या वाली ये फौज थी। इस फौज को जो भोपाल राज्य था उसके खजाने से वेतन दिया जाता था। अंग्रेज अपने जो ट्रेजरी होती थी उससे वेतन नहीं देते थे, राज्य को इनका वेतन भरना पड़ता था। ये आप समझ सकते हैं कि धन का कितना ज़्यादा जो दुरुपयोग है अपने देश की संपदा का वो अंग्रेजों ने किया। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ आप देख लीजिए भोपाल के साथ नरसिंहगढ़, खिलजीपुर और आप देख रहे हैं राजगढ़ की जो रियासतें थीं उनसे संबंधित भी राजनीतिक अधिकारी यहाँ पे अधिकार लिखा हुआ है, ठीक है, अधिकारी लिखा है उसको आप अधिकार पढ़िएगा। तो राजनीतिक अधिकार जो है वो मैडाक के जिम्मे थे। कहने का मतलब ये है कि सीहोर के अलावा नरसिंहगढ़, खिलचीपुर और राजगढ़ की जो रियासतें थीं वह भी इसी के अधीन थी। मतलब ये पूरा अंग्रेजों के प्रभाव में आया हुआ क्षेत्र था और नवाब भोपाल तो पीढ़ी दर पीढ़ी अंग्रेजों का ताबेदार बना रहा। आपने देखा कि कितनी आसानी से ये संधि करके ये जो यहाँ का क्षेत्र है ये अंग्रेजों के अधीन कर देता है। ये अपने आप में कितनी शर्मनाक बात है। और अंत में ये ताबेदार उनके बन के रहते हैं, मतलब उन्हीं के ताब पर जिंदा है। और उसके बाद अंग्रेजों की कुटिलता के कारण सीहोर छावनी की स्थापना के छह वर्ष बाद ही उन्हें विद्रोह का सामना करना पड़ा। यहाँ आप देखिए नरसिंहगढ़ रियासत के दीवान आनंदराम बख्शी को अंग्रेजों ने मिला लिया और नरसिंहगढ़ परि-, राज परिवार की जो गुप्त जानकारियां हैं वह मैडाक को वो दे देता था।
इस प्रकार के गद्दारों की कोई कमी नहीं थी। तो ये जो यहाँ पे नमक हराम था, ये क्या करता था, जितनी भी राज परिवार की यहाँ पे सीक्रेट इन्फॉर्मेशन होती थी कि वो कहाँ पर अपनी सेना रखते हैं, कहाँ गोला बारूद, कहाँ हथियार होते हैं, ये सब चीज़ें वो अपनी जानकारियाँ जो है वो अंग्रेज़ों को देता था। इसके बाद नरसिंहगढ़ के राजकुमार कुंवर चैन सिंह को इस विश्वासघात की जानकारी मिल जाती है, मतलब उन्हें पता लग जाता है कि ये धोखा कर रहा है। और उसके बाद जो यहाँ पे राजकुमार हैं चैन सिंह, ये गद्दार आनंद राम को मौत के घाट उतार देते हैं। और एक मंत्री रूपराम बोहरा ने इंदौर के होलकर राज्य के द्वारा अंग्रेजों के विरुद्ध मध्य भारत के सभी रजवाड़ों को संघर्ष के लिए एकजुट करने हेतु बैठक बुलाने का निश्चय किया और उसमें कुंवर चैन सिंह के भाग लेने की जानकारी मैडाक को पहुंचाई थी और उसमें गद्दारी करने के लिए कुंवर चैन सिंह ने दंड स्वरूप उसे भी मौत के घाट उतार दिया था। तो यहाँ पर जो स्थितियां हैं वो पूरी तरह से उलट फेर वाली। और अंत में होता यह है कि अंग्रेज ये सब देखकर एकदम से बौखला जाते हैं, मतलब उनके जो भेदिए होते थे उन्हीं को पकड़ पकड़ कर मारा जा रहा है। तो ऐसे में ये गुस्से में आ जाते हैं और रूपराम भाई ने चैन सिंह के द्वारा अपने भाई को मार डालने की शिकायत कलकत्ता के जो गवर्नर जनरल थे और सीहोर में जो मैडाक बैठा हुआ था उनके पास दर्ज कराई। और उसके बाद क्या होता है, यहाँ पे जो कलकत्ता के गवर्नर जनरल यानी बंगाल के जो गवर्नर जनरल तत्काल में होते थे वो क्या करते हैं, मैडाक से जवाब तलब करते हैं कि जवाब दो कि वहाँ पे ऐसा क्यों हो रहा है, जो हमारे गुप्तचर हैं, मतलब इन्हीं राजाओं के अंदर भेदिए हैं, उनको एक एक के बाद एक मारा जा रहा है और तुम कुछ नहीं कर रहे हो। और उसके बाद परिणाम ये होता है कि मैडाक ने चैन सिंह को अपने सामने उपस्थित होने का संदेश भेजा, लेकिन चैन सिंह वहां नहीं जाते हैं, वो अपनी मर्जी के मालिक हैं। सीहोर से अलग हटकर बैरसिया में अपना शिविर लगाकर दोबारा चैन सिंह को वहां आने का संदेश देता है। बैरसिया में चैन सिंह अपने दल बल सहित आते हैं और मैडाक से मुलाकात करते हैं। अब यहाँ देखिए, मैडाक ने चैन सिंह के सामने शर्तें रखी और इसमें शर्त क्या है कि वह हमेशा के लिए नरसिंहगढ़ राज्य अंग्रेजों के अधीन करे और नरसिंहगढ़ क्षेत्र में होने वाली, यहाँ पर दो का मतलब है नंबर दो और नंबर एक इस प्रकार से, ठीक है। तो नरसिंहगढ़ क्षेत्र में होने वाली अफीम की खरीद केवल अंग्रेज ही करेंगे। अफीम और नील की खेती ये सब उन सबका मतलब अंग्रेजों का फेवरेट काम उस समय का हुआ करता था। तो वहाँ जो अफीम की पैदावार होती है उसको सिर्फ और सिर्फ अंग्रेज ही क्रय कर सकते हैं। मैडाक ने यह भी कहा कि अगर वो शर्तें नहीं मानते हैं तो उनके खिलाफ मुकदमा चलाया जाएगा। मतलब ये जो दो भेदिए तुम्हारे हिसाब से हैं या ये एक तरह से नमक हराम लोग हैं जिन्हें कि तुमने मार दिया है, ये असल में मेरे मंत्री थे, ये मैं मानता हूँ, और मेरे मंत्रियों को मारने के जुर्म में तुम्हारे ऊपर मुकदमा चलाया जाएगा, ये धमकी देता है। उसके बाद क्या है, चैन सिंह के मुखर विरोध और शर्तें न मानने पर, चैन सिंह चूंकि स्वाभिमानी व्यक्ति थे, आपने देखा ना पीछे जो गद्दार सामने आता था उसको एकदम बेकार कर देते थे। इसका मतलब है कि ये स्वामी एक तरह से देशभक्त थे या अपने क्षेत्र के रखवाले थे। तो इन्होंने अंग्रेजों की गुलामी स्वीकार करना मना कर दिया, मतलब एकदम कड़ा विरोध किया। और उसके बाद क्या होता है, तो आप जानते ही हैं कि संघर्ष होगा। तो यहाँ 24 जून 1824 को सीहोर आने को कहा, मतलब मैडाक जो है उन्हें इन्वाइट करता है। और चैन सिंह ने अंग्रेजों की अवहेलना करने का निश्चय किया, मतलब वो अब वो उनके इशारों पर नहीं चलेंगे। और उन्होंने अपमानजनक शर्तें मानने की बजाय संघर्ष को वरीयता दी। ये बहुत बड़ी बात होती है। आप चाहते तो चैन से गुलामी स्वीकार करके वहां पे रह सकते थे, अंग्रेजों के मोहताज बन के अंग्रेज बढ़िया वेतन वेतन दे देते, उससे खाने पीने का खर्चा बढ़िया चलता और एकदम चैन की सांस लेते, लेकिन नहीं, इन्होंने संघर्ष का रास्ता चुना। तो ये अपने आप में श्रेष्ठ बात है। उसके बाद नरसिंहगढ़ को या नरसिंहगढ़ से अपने विश्वस्त सा-, साथियों को लेकर निर्धारित तिथि को सीहोर आ पहुंचते हैं और सीहोर में वही होता है जिसका कि चैन सिंह को पहले से ही आभास था, मतलब ये जानते थे कि क्या होने वाला है।
वर्तमान कलेक्टर निवास जो कि तब पॉलिटिकल एजेंट का निवास हुआ करता था, और पॉलिटिकल एजेंट कौन है ये आपने देखा, ये मैंडक है। तो इसके बाद चैन सिंह और मैडाक की मुलाकात होती है। मैडाक ने चैन सिंह को यहाँ नीचे देखिए जो घटना है उसके बारे में कहा गया है कि मैडाक ने चैन सिंह की तलवार दे देने पर दूसरी तलवार भी मांगी, तो चैन सिंह ने जो कि अब तक उन्हें निहत्था बंदी बनाने या मार डालने की साजिश को भांप चुके थे, वह दूसरी तलवार मैडाक को यह कहकर नहीं देते हैं कि राजपूत अपनी कमर को शस्त्र से खाली नहीं रखते। मतलब यहाँ पर मैडाक इन्हें बुलाता है, वो युद्ध नहीं लड़ना चाहता है, वो जानता है कि युद्ध होगा तो विनाशकारी प्रभाव सामने आएंगे, तो वो राजा को धोखे से बुलाकर मार डालना चाहता है, ये तरीका था। और इस षड्यंत्र को वो भांप चुके थे। तो ऐसी स्थिति में वो दो तलवार लेके जाते हैं। मतलब उस समय के जो क्षत्रिय राजा होते थे वो कभी-कभी क्या होता था, जब युद्ध की परिस्थितियां होती थी तो दोनों तरफ म्यान लटकती रहती थी और दो तलवार होती थी। तो ऐसे में एक तलवार तो वो उसे दे देते हैं, लेकिन दूसरी वाली नहीं देते हैं कि राजपूत जो है वो शस्त्र का त्याग एकदम से नहीं करते। और इसी बात पर तकरार बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और मैडाक के द्वारा जो वहाँ पे फौज नियुक्त की गई रहती है उसको आदेश मिलता है कि भाई चैन सिंह जो है ये बात नहीं मान रहे, इनको गिरफ्तार करो। अब चैन सिंह ने मैडाक पर हमला बोल दिया। यहाँ पर सीधा सीधा जो है आक्रमण हो जाता है और पॉलिटिकल एजेंट मार काट से बचते ही जान बचाकर भागा और मैडाक सिंह ने बाहर आ, चैन सिंह ने बाहर आकर अपना घोड़ा उसके पीछे लगा दिया। सीहोर के वर्तमान तहसील चौराहे पर चैन सिंह के साथियों और अंग्रेजों के बीच में भीषण लड़ाई होती है। मैडाक को वहां से भागना पड़ता है इनकी वीरता देखकर और अंत में क्या होता है कि यहाँ बहुत ही भयंकर संग्राम होता है। चैन सिंह और उनके मुट्ठी भर वीर साथी यहाँ पर बहुत ही जाबाजी के साथ लड़ रहे थे। ये योद्धा जो है ये संख्या में भले कम होते थे लेकिन ये घुटने आसानी से नहीं टेकते थे। इसके बाद देखिए दूसरी ओर एक बड़ी ही सुसज्जित और हथियारबंद जो अंग्रेजी फौज थी वो सामने थी और अंत में यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जितने भी चैन सिंह के साथी हैं वो एक एक करके मारे जाते हैं। और अंत में चैन सिंह और उनके दो अंगरक्षक हिम्मत खां और बहादुर खां, ये अंग्रेजी फौज को भी आ, को फिर भी नहीं छोड़ते हैं और बहादुरी से लड़ते रहते हैं। अंततः सीहोर के वर्तमान जो दशहरा बाग है वहाँ के मैदान में चैन सिंह और उनके दोनों साथियों ने बहादुरी से लड़ते लड़ते वीर गति प्राप्त की। तो ये अंत तक हथियार नहीं डालते, ऐसा ही स्वाभिमान हर देशवासी के अंदर होना चाहिए, ठीक है। और इस संघर्ष में चैन सिंह के साथ उनका पालतू श्वान शेरू भी अंग्रेजों के हाथों काल का ग्रास बन गया। यहाँ पे श्वान का मतलब कुत्ता होता है और शेरू कुत्ते का नाम था, ठीक है, ये उनका पालतू था। तो वो अपने कुत्ते को साथ लेकर आए थे और कुत्ते जो है वो वफादार होते ही हैं, अपनी जान की जरा भी परवाह नहीं करते हैं, मालिक की रक्षा करते हैं। तो ये आपने देखा, मतलब यहाँ पर पूरी जो उनकी टीम रहती है वो लड़ते हुए मारी जाती। सीहोर के दशहरा बाग मैदान में कुंवर चैन सिंह के स्मारक के रूप में निर्मित छतरी के पास ही उनके साथियों हिम्मत खां और बहादुर खां तथा शेरू की कब्र, ये 1824 की इस भयंकर और घमासान लड़ाई की याद ताजा कर देती। तो बेशक इससे ज़्यादा इनके लिए आयोजन होना चाहिए, ये तो कम है। इसके बाद आगे चलते हैं। इतना ही नहीं, इसमें और भी कहानियां हैं। तो इसमें कहा गया कि चैन सिंह की छतरी आज भी सीहोर जिले के कई गांवों में उनकी स्मृति स्वरूप और उनकी चौरों पर मन्नत मांगकर ग्रामवासी उन्हें श्रद्धा सुमन अर्पित करते हैं। मतलब सिर्फ उन्हें श्रद्धा की निगाह से नहीं देखते, बल्कि वहां मनौती मांग, मानते हैं और मनौतियां वहीं मानी जाती हैं जहां देवता का निवास होता है। तो आसपास के लोग उन्हें देवता के सरीखा मानते हैं। और आज भी जो हरबोले हैं, हरबोले जो होते थे ये बुंदेले होते थे और ये गा गा कर लोगों को कहानियाँ मतलब विरुदावलियाँ जो होती थी वो सुनाया करते थे।
तो ये चैन सिंह की गौरव गाथा गाते हैं और गाते हैं कि चैन सिंह राजा की क्या करूँ बात या बड़ाई, फिरंगियों को उन्होंने भुला दी लड़ाई, मतलब इस प्रकार से वो गाना गाते हैं। तो आपने देखा ना, सुभद्रा कुमारी चौहान कविता लिखती हैं, बुंदेले हर बोलों के मुंह, हमने सुनी कहानी थी। तो लक्ष्मीबाई की जो कहानी है वो भी बुंदेले जो हर बोले थे वो ऐसे ही बोल बोल कर गाते थे, मतलब उनका गीत संगीत वाला प्रोग्राम होता था। इसके बाद आगे चलते हैं, चूंकि बात बुंदेलों की हो रही है तो बुंदेला विद्रोह को देख लेते हैं। मध्यप्रदेश की धरती पर विद्रोह की दूसरी ज्वाला, ये तो आपने देखा चैन सिंह का एक बढ़िया यहाँ पे जो कांटे की टक्कर वो देते हैं वो आप देख चुके हैं। इसके बाद अब बुंदेला विद्रोह को देखिएगा तो 1842 की ये बात है। ये बुंदेलखंड का क्षेत्र था जहाँ पे ये ज्वाला धधक उठती है और नर्मदा सागर अंचल जो है वहाँ पे बुंदेला राजपूत, गौड़ तथा लोधी राजाओं जमींदारों ने अंग्रेजों के खिलाफ क्रांति का झंडा उठा लिया। अंग्रेज शोषण करते थे, दबाते थे, कुचलने का प्रयास करते थे और उसमें से जो स्वाभिमानी व्यक्ति होता था वो एकदम से झल्ला उठता था और जब झल्लाते थे तो क्रांति, जो क्रांति की ज्वाला है वो वहीं से भड़कती थी। ठीक है, इसमें मदनपुर के ढिल्लन शाह, हीरापुर के राजा हृदय शाह, जैतपुर के राजा परीक्षित, चिरगांव के जागीरदार थे बसंत सिंह, झींझन के दीवान थे देशपत बुंदेला, ये सब क्रांति के नायक बनते हैं। यहाँ पर जो उस समय के योद्धा थे उनके नाम दिए। लेकिन यहाँ पर एक चीज, चरखारी के राजा के असहयोग और अंग्रेज परस्ती के कारण बुंदेला विद्रोह सफल नहीं हो पाया। इसी प्रकार के लोग जो हैं ये बदनुमा दाग होते हैं, ये धोखा देते हैं ऐन वक्त पर और पूरा जो इनका समुदाय होता है वो इस बात को भुगतता है। भारत में अंग्रेजों की सत्ता कायम होने के एक शताब्दी बाद, शताब्दी का मतलब क्या है, सौ वर्षों का अंतराल। अब्द जो है ये वर्ष को कहा जाता है, अब्द जो शब्द है ये असल में वर्ष के लिए इस्तेमाल होता है और शत मतलब होता है सौ, तो सौ अब्दों का समय, समय या सौ सालों का समय, तो इसको कहा जाता है शताब्दी। तो शताब्दी के बाद अठारह सौ सत्तावन में यहाँ अगर आप देखें तो फिरंगियों की कुटिल साम्राज्यवादी साजिशों को ब-, का बखूबी एहसास होते ही उनके खिलाफ देशव्यापी संग्राम छिड़ गया। कहने का मतलब ये है कि जो यहाँ पर अंग्रेजों की सत्ता थी वो मूल रूप से स्थापित होती है बक्सर के बाद। मतलब आप देखिए तो जो सत्रह सौ चौंसठ पैंसठ का समय है वहाँ से ये ज़्यादा अपने प्रभाव को जमा लेते हैं। उससे पहले भी इनका प्रभाव था, आप देखेंगे कि प्लासी और वांडीवाश चलता है, लेकिन ये वाली जो डेट है यहाँ पर इनका एकदम प्रभाव यहाँ जम जाता है, मतलब तय हो जाता है कि यही राजा है। तो लगभग सौ साल का बीच में गैप आता है, इसे आप देख रहे हैं मोटे तौर पर। तो इतने समय में पूरा जो भारतीय क्षेत्र था वो इनके खिलाफ हो जाता है, लोग समझ जाते हैं कि असल में इनकी नीयत क्या है। इसके बाद देखिए मेरठ, कानपुर, दिल्ली की क्रांति की घटनाएं जो हैं उनकी सूचनाएं सर्वत्र पहुंच रही थी और स्वतंत्रता के दीवानों के लिए प्रेरणा और उत्साह का वातावरण रच रहा था। मतलब पहले तो लोगों को लगता था कि इन्हें भगाया ही नहीं जा सकता, मतलब ये आ गए हैं और अब यही हमारे राजा हैं, और बहुत से लोग तो गुलामी का मतलब ही नहीं जानते थे जो आम जनता थी। तो ऐसी स्थिति में जब ये विद्रोह की चिंगारियां जगह-जगह भड़कने लगती हैं तो लोगों के मन में ये प्रेरणा जगती है कि नहीं, हम भी ऐसा कर सकते हैं, हम भी आज़ादी प्राप्त कर सकते हैं, बशर्ते उठकर खड़ा होने की आवश्यकता है और अपना सब कुछ बलिदान करने की आवश्यकता है। तो ऐसा उत्साह लोगों के मन में एक तरह से इकट्ठा होता है। अब इसके बाद देखिए बलिदान की भावनाओं से दृढ़ संकल्पित शूरवीर सशस्त्र क्रांति की राह पर निकल पड़ते हैं, हथियारबंद क्रांति। मेरठ में अब यहाँ पर थोड़ा सा उत्तर प्रदेश का जिक्र करना इसलिए आवश्यक है क्योंकि यहाँ जो छावनी विद्रोह था, सेना छावनी का, उसे देखना जरूरी है।
मेरठ में शनिवार यानी 9 मई अठारह सौ सत्तावन की बात हो रही है। तीसरी घुड़सवार सेना के सिपाहियों ने नए कारतूस काम में लाने से मना कर दिया, क्योंकि नए कारतूसों पर जो ऊपर टैग लगा रहता था, जिसको कि दांत से खींचकर खोला जाता था और उसके बाद तब उसको राइफल में यूज़ करते थे, तो उस पर गाय और सुअर की चर्बी का जो प्रावधान दिखाई दिया, मतलब वो लोग लगाते हैं, ऐसा अफवाह फैली थी और अफवाह काफ़ी हद तक सही थी, तो उसके चलते ही मना कर देते हैं। और तुरंत ही उसके बाद सैनिक न्यायालय में उन पर विचार किया गया और उन्हें 10 वर्ष के कारावास का दंड दे दिया गया। सैनिकों की दबी हुई क्रोधाग्नि रविवार 10 मई को अग्निशिखाओं के रूप में प्रज्वलित हो गई, जबकि मेरठ में नियुक्त 3 भारतीय रेजिमेंटों ने अपने ही अफसरों को गोली से उड़ा दिया। बहुत सही काम किया। उसके बाद कारागार को तोड़ दिया और अपने साथियों को मुक्त करा लिया। भयंकर विद्रोह। और दिल्ली के मार्ग पर कूच कर दिया। बस एक ही दिक्कत थी कि समय से पहले क्रांति भड़क गई थी। जो क्रांति एक तय निर्धारित तारीख उसके लिए फिक्स की गई थी, उस पर नहीं होकर पहले ही भड़क जाती है। इसके बाद देखिए, मार्ग में अन्य व्यक्ति, सिपाही, सेवामुक्त सैनिक, नागरिक भी उनके साथ हो लिए, जो आज़ादी के दीवाने थे वो इनके साथ चल दिए। ये शाही महल की ओर गए और वहां पर जो अंतिम मुगल शासक थे बहादुर शाह जफर यानी बहादुर शाह द्वितीय, उनको भारत का सम्राट घोषित कर दिया। और जिस समय ये क्रांति के नेता बनते हैं उस समय इनकी अवस्था 80 साल की थी। तो 80 साल का व्यक्ति उतना ज़्यादा सक्रिय नहीं रह सकता अगर वो चाहे तो भी। तो ऐसी स्थिति में नेतृत्व ही कमजोर था और मूल नेतृत्व बख्त खां के हाथ में था। तो कुल मिलाकर नेतृत्व की कमजोरी भी एक असफलता का कारण बनती। फिलहाल देखिए यहाँ पर आगे कहा गया है, यहाँ आप देख रहे हैं कि सिपाहियों के मार्ग का अनुसरण किया, मतलब जो दिल्ली के सैनिक टुकड़ियां थी वो मेरठ के सिपाहियों के ही मार्ग पर चल रही थी। और एक बात और थी कि नेतृत्व कमजोर इसलिए भी था क्योंकि नेतृत्व की क्षमता हर आदमी में नहीं होती। और बहादुर शाह जफर जो थे वो एक बेहतरीन शायर थे, कवि थे, साहित्यकार हो सकते थे, लेकिन बढ़िया राजा नहीं हो सकते थे। उनके अंदर राजा बनने की जो काबिलियत थी वो वैसी अच्छी नहीं थी। आप देखिए कि बिहार क्षेत्र में जो जगदीशपुर वाला इलाका था वहाँ बाबू कुंवर सिंह का नाम आता है। ये जमींदार थे उस क्षेत्र के और इनकी भी उम्र लगभग उसी अवस्था की थी, मतलब 80 के आसपास ये भी थे। जिस समय अंग्रेजों से ये लोहा लेते हैं और अपना हाथ अपने हाथ से काट कर, चूंकि उसमें गोली लग गई रहती है, उसको काट कर गंगा में फेंक देते हैं ताकि जहर न फैले, और तब भी लड़ते रहते हैं। तो इस प्रकार का जज्बा हर आदमी में नहीं होता। आगे देखते हैं, यहाँ देखिए कहा गया कि इन्होंने किला, खजाना और शस्त्रागार पर अपना कब्जा कर लिया क्योंकि ये मूल क्षेत्र होता था। और विद्रोह की प्रारंभिक स्थिति में यहाँ आप नीचे देख लीजिए, इसे ज़्यादा रंग दिया गया है, यहाँ से देखिए विप्लवकारियों को विशेष सफलता मिलती है। मतलब शुरुआत में ऐसा होता है ना कि अंग्रेजी से बहुत ज़्यादा गंभीरता से नहीं लेते हैं। आप बिपिन चंद्रा की किताब पढ़िएगा क्योंकि स्पेक्ट्रम में तो सब फैक्चुअल तरीके से दिया है, हालांकि कहानियाँ उसमें भी हैं, लेकिन उससे ज़्यादा मजा आपको बिपिन चंद्रा की किताब पढ़ने में आएगा, उसमें स्टोरी के हिसाब से दिया है, बहुत ही रुचकर कहानी है। तो उसमें ये बताया गया है कि जब ये टुकड़ियाँ सड़कों पर निकलती है तो अंग्रेज इनकी ओर कुछ खास ध्यान नहीं देते हैं शुरुआत में, तो शुरुआत में ये सफल होते जाते हैं। और विद्रोह के 24 घंटों के भीतर दिल्ली पूर्णतः इनके अधिकार में आ जाती है। यहाँ आश्चर्यजनक रूप से अंग्रेज जो हैं ज़्यादा इसे सीरियसली नहीं लेते हैं। और बाद में बहादुर शाह जफर ने प्रत्येक भारतवासी को विदेशी दासता से भारत को स्वतंत्र कर, करने के लिए आंदोलन में भाग लेने का फरमान जारी किया। मतलब भारत की जो जनता है वो बादशाह की, बादशाह की रियासत का हिस्सा है और ऐसी स्थिति में उसे अपनी आज़ादी के लिए, मतलब बादशाह की आज़ादी के लिए अंग्रेजों से लोहा लेना चाहिए।
ये बात है, मतलब एक की गुलामी से आप छूटेंगे तो दूसरे की गुलामी करिए, ये कहने का मतलब है। तो जो मुगल बादशाह थे उनका उद्देश्य यही था कि अपनी बादशाहत को फिर से कायम करें जैसे पहले चल रही थी। तो ये बातें आप देख रहे हैं। दिल्ली और मेरठ की घटनाओं का एक समाचार, मतलब ये जो घटनाएँ थी इनका समाचार एक सप्ताह बाद ही, पहले के समय में टेलीफोन और ईमेल और जो सोशल मीडिया था वो था नहीं, मतलब दो सेकंड में न्यूज़ पहुँच जाए ऐसा कुछ नहीं था। फिर भी एक हफ्ते के अंदर सागर और जबलपुर यानी मध्यप्रदेश में ये जो सूचना है ये पहुँच जाती। परंतु यूरोपियनों और सिपाहियों में बहुत अधिक व्यग्रता के होते हुए भी एक मास के, मतलब ये जो महीना था मई का महीना, इसके अंत तक कुछ क्षेत्रों में, मतलब ये जो क्षेत्र थे जहाँ पर सूचनाएं पहुंची थी और लोग अभी इकट्ठे हो रहे थे, वहां पर कोई बड़ी घटना नहीं होती है। लेकिन मई समाप्त हो जाती है और मई की गर्मी जैसे ही समाप्त होती है और जून का जो एकदम उमस वाला मौसम है वो आ जाता है, तो जो शुरुआत थी महीने की, जून के महीने की, वहाँ से ये घटनाएं बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने लगती हैं। और आप देखिए कि इसमें क्या होता है। इस बीच सतलज से गंगा तक का जो समस्त प्रदेश था वो स्वतंत्र चेतना से प्रज्वलित हो गया था। पहले यूरोप में, फिर नाना साहेब का जो स्थान था कानपुर, और फिर झांसी में, सभी जगह घटनाक्रम एक सा था। और इसके लिए एकमात्र जिम्मेदार व्यक्ति था डलहौजी, जो कि इन रजवाड़ों को भड़का दिया था। मतलब अपने राज्य में जो ब्रिटिश हुकूमत थी उनके राज, उसमें अपने राज्य का विलय करने के लिए कोई राजा तैयार नहीं होता था। और ये जो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की नीतियाँ थी उसके तहत ये राज्यों को मिला रहा था। बाद में जब कैनिंग आता है तो वो डलहौजी के किए हुए कामों की भरपाई करता है, उसी के समय में ये रिवॉल्ट होता है। तो ये आप देख रहे हैं। उसके बाद सैनिक टुकड़ियां यूरोपीय अफसरों के विरुद्ध भड़क जाती हैं, उन्हें या तो मौत के घाट उतार दिया गया या सुरक्षित स्थानों में ही उन्हें बंदी बना दिया गया। सुरक्षा के जो स्थान होते थे वहीं पर इन्हें कैदी बना लिया गया। अब देखिए मध्यप्रदेश में क्या होता है, तो मध्यप्रदेश में नर्मदा सागर अंचल पहले से ही स्वतंत्रता की प्रज्वलित ज्वाला से जल रहा था। 1842 के बुंदेला विद्रोह के नतीजे के रूप में या परिणाम स्वरूप इन जिलों के प्रशासन में एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया। और प्रशासन में कदम क्या था, अंग्रेज सतर्क हो जाते थे, जहां पर बगावत भड़कती थी वहां पे टाइट हो जाते थे। तो नर्मदा सागर क्षेत्र का जो उत्तर पश्चिमी प्रांत वाला, मतलब नर्मदा सागर क्षेत्र जो है इसको उत्तर पश्चिमी प्रांत के साथ मिला दिया गया और इसका प्रशासन आगरा के लेफ्टिनेंट गावट और सदर रेवेन्यू बोर्ड के द्वारा किया जाता था। मतलब अंग्रेजों ने इसे एक जो कंट्रोल बोर्ड है उसके अधीन कर दिया ताकि यहाँ पर फिर से कोई उपद्रव ना हो सके। इसके बाद आगे चलते हैं तो यहाँ देखिए इन क्षेत्रों में न मेजर, यहाँ आप देख रहे हैं इन क्षेत्रों का जो मेजर है या यहाँ का जो मुख्य अधिकारी है वो एशकिन था। यहाँ पे नाम गलत लिखा हुआ है, एशकिन था, जो कि कमिश्नर नियुक्त करके जबलपुर में रखा गया था। मतलब ये कमिश्नर था तो पूरी कमिश्नरी पर ये अपना कंट्रोल रखता था। झांसी के विद्रोह का अगर देखा जाए तो पूरा जो समाचार था वो सागर में 8 जून को पहुंचता है। सागर जिले में उसकी न्यूज़ कब पहुंचती है? 8 जून को पहुंचती है। और यह खबर भी पहुंचती है कि बानपुर के राजा ने ललितपुर में एक बड़ी सेना इकट्ठी कर ली है। तो सेना इकट्ठी करने का मतलब आप जानते ही हैं कि युद्ध की रणभेरी बज गई है। अब इसके बाद यह भी सूचना मिलती है कि शाहगढ़ का राजा, जिसका क्षेत्र दमोह और सागर जिलों के उत्तर तथा पश्चिम में है, वह अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध छेड़ने की आशा से सेना इकट्ठी कर रहा है। कुछ दिनों के भीतर ही यह दिखाई देने लगता है कि नर्मदा के उत्तर का समस्त क्षेत्र युद्धोदत्त हो गया है।
मतलब युद्ध के लिए तत्पर हो गया, सन्नद्ध हो गया। बानपुर के राजा ने ललितपुर पर अधिकार कर लिया, जैसा कि पहले से ही आभास दिख रहा था, और सभी यूरोपियों को वहाँ से बंदी बना लिया। अब ललितपुर में अंग्रेज जो थे वो हाय हाय करने लगे, तो उनके सपोर्ट के लिए मेजर गोसेन जो था उसके अधीन में एक सेना की टुकड़ी भेजी गई, मतलब ये वहाँ पे अपनी सेना लेकर जाता है। और उसके बाद मालथोन से आगे ये सेना बढ़ ही नहीं पाती है, बढ़ नहीं पाती है उसका कारण है क्योंकि उत्तर की सभी घाटियाँ जो वहाँ के घाटी क्षेत्र थे, इनसे यहाँ के स्थानीय लोग भली भांति परिचित थे, लेकिन अंग्रेज इनके बारे में नहीं जानते थे। तो ये जो घाटियाँ और खो वहाँ के होते थे, वहाँ राजा की सेना अपनी बड़ी बड़ी टुकड़ियों को तैनात किए हुए थे और ये लोग छापामार तरीके से गुरिल्ला युद्ध लड़ते थे। तो ऐसे में अंग्रेज इनसे बहुत भयभीत रहते थे। इसके बाद देखिए यहाँ पर कहा गया कि जो मेजर गौसेन था उसकी सेना के सिपाहियों के बीच में और राजा के बीच में संदेशों का आदान प्रदान होता है। और 25 जून को मेजर के जो सिपाही हैं, यहाँ आप देख रहे हैं, 25 जून को मेजर के सिपाहियों ने खुली अवज्ञा प्रारंभ कर दी और इस बीच बानपुर के राजा द्वारा बंदी बनाए गए अंग्रेज अफसरों और महिलाओं को सागर जाने की अनुमति दे दी गई, लेकिन मार्ग में उन्हें शाहगढ़ के राजा के द्वारा पकड़कर बंदी बना लिया गया और बंदियों को 3 मास रखने के पश्चात सागर जाने दिया गया। मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि यहाँ जो महिलाएँ और बच्चे हैं जो कि यूरोपीय हैं या अंग्रेज हैं, उन्हें बंदी बनाया गया था। तो राजा ने यहाँ से तो बानपुर का जो राजा था वो तो रिहा कर देता है इन्हें, लेकिन बीच में दूसरा जो शासक है वो इन्हें गिरफ्तार कर लेता है और 3 महीने तक बहुत कष्ट देता है। उसके बाद जब ये सागर पहुँचते हैं तो वहाँ पे एकदम की जो दशा है वो दयनीय हो जाती है। अब इसके बाद देखिए उल्लेखनीय है कि इन स्थानों में किसी, अ, किसी भी जगह पर अंग्रेजों की अविवेकपूर्ण हत्या नहीं की गई थी। सागर में भी कुछ स्थितियां सहज नहीं थी। अब यहाँ पर जो ब्रिगेडियर नियुक्त था सागर क्षेत्र में, उसको ये डर लगता था कि उपद्रव किसी भी समय हो सकता है, भाई सेना जो है वो चारों ओर घूम रही है। और उसके बाद क्या होता है, तो इसने नगर का जो पुराना किला था वहाँ पे किलेबंदी करके सुरक्षा करने का निश्चय किया। उसने अनुभव किया कि यह अत्यंत महत्वपूर्ण है कि यह किला विद्रोहियों के हाथ में न जाए, क्योंकि यहाँ पे शस्त्रागार है और रसद है। रसद का मतलब क्या, अन्न भंडार है। युद्ध के समय में दो चीजों का बड़ा संकट होता था, एक तो भोजन सामग्री और दूसरा हथियार। अगर ये दोनों एकदम पर्याप्त मात्रा में हो तो कोई भी सेना पहले की इतनी पर्याप्त मात्रा में जुझारू होती थी कि वो कई महीनों तक लोहा ले सकती थी। लेकिन यही सबसे बड़ा संकट होता था और इसीलिए जो शत्रु सेना होती थी वो सबसे पहले इन्हीं दोनों चीज़ों पर प्रहार करती थी। पानी के जितने स्रोत हैं उनको नष्ट कर देती थी और जो अन्न भंडार थे उनमें आग लगा देती थी। इतना काम करने के बाद राज्य बेहाल हो जाता था। तो वही हाल यहाँ भी है, मतलब ये जो यूरोपीय हैं ये बचाने का प्रयास कर रहे हैं उस चीज़ को कि ये जो बड़ा भंडार है यहाँ पे हमला हो सकता है। यहाँ यूरोपियन और ईसाई निवासियों को सशस्त्र आक्रमण होने की दशा में सुरक्षा प्राप्त हो सके तथा आशंकित क्रांति का प्रारंभ अब कब होता है, मतलब इसे आशंका तो रहती ही है, लेकिन क्रांति का प्रारंभ होता है 1 जुलाई को सवेरे। मतलब मई में क्रांति की आग जो 1857 का रिवॉल्ट है वो भड़कता है और उसे पहुंचते पहुंचते, मतलब मध्यप्रदेश तक पहुंचते पहुंचते जून का अंतिम समय या जो मध्य हिस्सा है वहां तक लग जाता है। और अंत में इसकी परिणति हमें दिखाई देती है, यहाँ आप देख रहे हैं 1 जुलाई की सुबह को, पहली ही तारीख, सागर में स्थित अनियमित घुड़सवार सेना ने विद्रोह कर दिया और जो यहाँ पे 42 की पैदल सेना थी वह सूबेदार शेख रमजान के नेतृत्व में क्रांति का झंडा ऊंचा कर लेती है। नगाड़ों की चोट पर उनका साथ देने के लिए सबको आमंत्रित किया गया, मतलब एकदम से सीना ठोक कर विद्रोह हो रहा था, कोई चोरी छिपे नहीं था।
और अनेक जो सैनिक टुकड़ियाँ थी उन्होंने क्रांति में साथ दिया। सदर बाजार और नगर छावनी में अफसरों और अफसरों के जो घर थे, मतलब अंग्रेजों के जो घर थे, खासतौर पे जो ऊंचे वाले थे, उनको लूटते पाटते और आग लगाते हुए आगे बढ़ने लगे। लेकिन यहाँ एक चीज़ है कि जो कुछ इतिहासकार हैं वो ये कहते हैं कि यहाँ पर आग लगाई गई थी, आगजनी की गई थी, लेकिन अधिकतर इतिहासकार ये मानते हैं कि इन्होंने आग नहीं लगाई थी, तो इसीलिए इन्होंने यहाँ लिखा हुआ है कि न तो आग लगाई और न ही किसी विदेशी व्यक्ति को मारा। मतलब मारने और लूटने का काम यहाँ पे मारने का काम नहीं कर रहे थे, सिर्फ लूटने का काम कर रहे थे। और अगले दिन विद्रोहियों में कुछ जो थे वो दमोह की ओर कूच कर जाते हैं और शेष जो है वो सागर में रुक जाते हैं मालधोन में तैनात सेना को सहायता देने के लिए। शेख रमजान ने अपने आप को सेनापति घोषित किया और सेना का वह भाग जो कि दमोह की ओर गया था वो 4 जुलाई को पहुंच गया और उसने देखा कि वहां के सभी अफसर एक महिला के साथ, जो कि उस यहाँ आप देख रहे हैं, एक महिला के साथ उस क्षेत्र से पलायन कर जाते हैं। अब यहाँ पे महिला का जिक्र क्यों किया गया है? तो महिला का जिक्र इसलिए किया गया है क्योंकि ये जो थी ये मार्गदर्शन कर रही थी, मतलब इन्हें रास्ता दिखाने का काम कर रही थी। अंग्रेजों को सही सही रास्ते नहीं पता थे, अगर ये भागना भी चाहें तो इन्हें जो वाजिब रास्ता था उसका ज्ञान नहीं था, तो चोरी छिपे भागने के लिए किसी देशी व्यक्ति का सपोर्ट लेते थे, तो इसीलिए कहा गया। और उसके बाद देख लीजिए, यह दिखता है कि दमोह के, यहाँ पर कहा गया, यह दिखता है कि दमोह के डिप्टी कमिश्नर का पहले से ही यह विचार था कि समस्त कोष को किले में रख दिया जाए ताकि वो सुरक्षित रहे और किले में आत्मरक्षा के लिए रहा जाए, लेकिन अंतिम क्षणों में उन भारतीय सैनिकों की विश्वसनीयता के प्रति संदेह हो गया जो कि किले की रक्षा कर रहे थे, मतलब वो भी कितने समय तक इनके वफादार रहेंगे ये कहा नहीं जा सकता। तो ऐसी कंडीशन में जिन पर उनके किले की रक्षा का भार था वे उसी सैनिक दल के थे जिसने कि सागर में विद्रोह किया था, मतलब उसी टुकड़ी का ये भी हिस्सा थे। तो जो टुकड़ी विद्रोह कर रही है उसका एक हिस्सा विद्रोह से अछूता रहेगा, ये कैसे हो सकता है? वो भाई बंधु हैं, आपस में मिलकर विद्रोह कर देंगे। अतः सभी अफसर उस महिला के साथ रात को चुपचाप अपनी पीठ पर लदे कपड़ों के अतिरिक्त बिना कोई सामान लिए दमोह से निकल पड़े और इसी दशा में उन्होंने नरसिंहपुर तक सत्तर मील की यात्रा की और वहां सुरक्षित पहुंच गए। भूख और वर्षा से वो फटेहाल हो गए थे, लेकिन दमोह के किले में रहने के संबंध में उनका जो भय है वो आधारहीन सिद्ध होता है, क्योंकि उन सैनिकों ने जो कि दमोह के किले की रक्षा कर रहे थे, यहाँ आप देख रहे हैं, वह सागर से दमोह पहुंचने वाले विद्रोहियों का साथ नहीं देते हैं और इसके विपरीत उन्होंने खजाने की रक्षा की और उसे हाथ से जाने नहीं दिया। परिणाम ये होता है कि विद्रोही सिपाही किसी भी प्रकार की हिंसा किए बिना नगर छोड़कर चले गए। तो लूटपाट होती है, लेकिन लूटपाट जो मुख्य क्षेत्र था वह नहीं हो पाती है और अंत में एक टुकड़ी जो है वो क्रांति की ओर रहती है और एक जो हिस्सा था सैनिकों का वो अंग्रेजों का साथ देता है। स्पष्ट है कि अंग्रेज इतिहासकारों के द्वारा अंग्रेजों से विद्रोह करने वाले सिपाहियों के विद्रोह लगाए जाने वाला, सिपाहियों के विरुद्ध लगाया गया विवेकहीन निर्दयता का आरोप सभी स्थानों पर सही नहीं है। मतलब ऐसा है कि देखिए, दो तरह के इतिहासकार जो है वो आज़ादी के संघर्ष को दर्शाते हैं, मतलब लिखते हैं। तो उसमें जो भारतीय इतिहासकार हैं वो तो यहाँ की तत्कालीन परिस्थिति का अपने हिसाब से, मतलब अपने पॉइंट ऑफ व्यू से ब्यौरा देते ही हैं, लेकिन जो ईसाई या अंग्रेज हैं, मतलब ईसाई ही कहना वहाँ सही नहीं रहेगा, जो यूरोपीय इतिहासकार हैं, चूंकि उन्हीं का यहाँ पे अधिकार था, ये अपने उपनिवेश के तौर पे भारत को इस्तेमाल कर रहे थे, तो ये आरोप लगाते हैं कि बहुत ही नृशंस यहाँ के बगावती लोग होते थे, मतलब जिसको मिला उसी को मार दिया, जिसको मिला उसी को काट दिया, जहाँ मिला वहीं लूट लिया, मतलब इनके अंदर दया एकदम रंच मात्र नहीं होती थी। लेकिन ऐसा कुछ नहीं था, यहाँ पर जो बगावती थे वो हर स्थान पे इतने हिंसक नहीं थे, हालांकि कुछ जगह थे, ये आपने देखा।
उसके बाद आगे चलते हैं, जैसे आप देखते हैं नवाब सिराजुद्दौला के समय में जो घटना होती है, जो काल कोठरी वाली घटना कही जाती है, तो उसमें भी जो अंग्रेज इतिहासकार थे उनका ये कहना था कि भाई एक छोटे से कमरे में गर्मी के मौसम में इतने सारे लोगों को बंद कर दिया गया और अगले दिन उसमें से सब मर जाते हैं, कुछ ही बचते हैं। और जो यहाँ के देशी इतिहास इतिहासकार हैं या वहाँ का स्थानीय जो इतिहासकार हैं वो इस बात का खंडन करते हैं। तो ये अपने अपने विचार हैं। इसके बाद देख लीजिए, सन 1842 में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह करने वाले बुंदेला राजपूत गौड़ और लोधियों के पुराने सत्ताधारी वर्ग तथा अंग्रेज अफसरों के विरुद्ध खड़े होने वाले देशी सिपाहियों के बीच में बहुत निकट संबंध और पारस्परिक विश्वास था। परिणाम ये होता है कि सागर में विद्रोह प्रारंभ होने के दो मास के भीतर ही समस्त क्षेत्र स्वतंत्रता संग्राम के सैनिकों के हाथ में आ गया था। ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी जिसे कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ आप देख रहे हैं जबलपुर जिले का विद्रोह। कुछ जो महत्वपूर्ण विद्रोह है उसे हम लोग देख रहे हैं। वैसे तो बहुत सारी बगावतें थी और मध्यप्रदेश के भिन्न भिन्न क्षेत्रों में हुई हैं। तो आंदोलन में एक उल्लेखनीय यहाँ पे जो घटना दिखाई देती है वो विजय राघवगढ़ के युवक और वीर ठाकुर सरजू प्रसाद के रूप में दिखाई देती है। मतलब ये क्रांतिकारी के तौर पे उभरते हैं। यह महान परिवार और अपनी वंश परंपरा के हिसाब से जयपुर के राजवंश के माने जाते थे। मतलब इनका संबंध जो है वो जयपुर के राजवंश से था, ऐसा ये मानते थे और ऐसा लोग भी मानते थे। और मैहर राज्य का ये पूरा अंश था। विजय राघव राघवगढ़ को अगर आप देखना चाहें तो मैहर का जो एरिया है वही एरिया इसके पूरे राज्य क्षेत्र में आता था। और 1826 में मैहर के ठाकुर दुर्जन सिंह की मृत्यु के बाद, यहाँ देख लीजिएगा, 1826 में मैहर के ठाकुर दुर्जन सिंह की मृत्यु पर वह राज्य उनके दो पुत्रों में बांट दिया गया। विष्णु सिंह को मैहर मिलता है और प्रयागदास सिंह जो थे उनको विजय राघवगढ़ ये वाला क्षेत्र प्राप्त होता है। अब इसके बाद देखिए, लगभग 19 वर्ष तक उन्होंने अपने राज्य के प्रबंध को अत्यंत सफलतापूर्वक चलाया और अनेक सुधार किए। जबलपुर जिले के सन अठारह सौ उनहत्तर की भू भू राजस्व व्यवस्था, इसके प्रतिवेदन के हिसाब से उनके राज्य को उस समय में कुशल और उदार प्रशासन के लिए जाना जाता था। मतलब इनका शासन काफी अच्छा था, ये जमींदार की तरह नहीं बल्कि एक उदार शासक की भांति कार्य करते थे। अब इसके बाद देखिए, प्रयागदास सिंह जो थे इनका देहांत हो जाता है 1845 में और इनका उत्तराधिकारी बनता है सरजू प्रसाद सिंह जो कि इनका पुत्र था। और जिस समय इनके पिता की मृत्यु होती है और ये उत्तराधिकारी नियुक्त किए जाते हैं उस समय इनकी अवस्था सिर्फ पाँच साल की थी। और इस कारण शासन ने अल्पवयस्क राजा की देखरेख का भार अपने ऊपर ले लिया था और राज्य को कोर्ट ऑफ वार्ड्स के अंतर्गत ले लिया था। मतलब ये अंग्रेजों का काम था, अंग्रेजों को और क्या चाहिए, इससे ज़्यादा अनुकूल दशा कुछ हो नहीं सकती। तो आपने देख लिया। उसके बाद देख लीजिए, जब देश में महान विद्रोह का सूत्रपात होता है यानी 1857, तो उस समय सरजू प्रसाद लगभग 17 साल के नवयुवक थे, मतलब एक किशोर वय व्यक्ति थे, टीनेज थे। और उनके राज्य का प्रबंध जो जबलपुर के डिप्टी कमिश्नर थे उनके द्वारा होता था। 1857 का जो अक्टूबर महीने का अंतिम समय था, उस समय राजा शंकर शाह के मृत्युदंड के परिणाम स्वरूप जबलपुर में होने वाली घटनाएं जनमानस को उद्विग्न कर रही थी, मतलब जनता पहले से ही नाराज थी। अब यहाँ पर नवयुवक ठाकुर जो सरजू प्रसाद सिंह हैं, ये अभी भी शासक अपना शासन मजिस्ट्रेट के अधीन चला रहे थे, तो ये विद्रोह करते हैं, मतलब ये अपनी बगावत को सामने ले आते हैं, तहसीलदार को मार डालते हैं, डाक के घोड़े पकड़ लेते हैं, सशस्त्र व्यक्तियों के समूहों ने जबलपुर की जो सड़कें हैं उन पर कब्जा कर लिया। मतलब जब ये अपनी हथ, अपना हथियार उठाते हैं तो इनके पीछे पूरी सेना आ जाती है, मतलब लोगों का समर्थन रहता है। और इस प्रतिरोध मोर, मोर्चा के युवक नेता ने साहस और वीरता के कृत्यों द्वारा ख्याति अर्जित की और कमिश्नर अर्स्किन ने नवंबर में प्रतिवेदन दिया कि विजय राघवगढ़ के जो विद्रोही हैं वो दक्षिण मिर्जापुर मार्ग पर न केवल शक्तिशाली रहे और उत्तर पश्चिम तथा कलकत्ता और बंबई के बीच में यातायात को उन्होंने पूरी तरह से अवरुद्ध कर दिया था, मतलब बंगाल वाला क्षेत्र उन्होंने ब्लॉक कर दिया था, यानी इस एरिया से उस तरफ कोई नहीं जा सकता था और कोई भी व्यक्ति उधर से गुजर नहीं सकता था। जो भी ये प्रयास करता था उसे लूट लिया जाता था, मार डाला जाता था और घायल कर दिया जाता था। ऐसी स्थितियां थी। तो ये अंग्रेजों का ब्यौरा है। अब इसके बाद देखिए, अगले वर्ष यानी अठारह सौ अट्ठावन में जब रीवा सेना को मैहर बुलाया गया, तब यहाँ आप देख लीजिए, तब अंग्रेज और अपने सैनिक विजय राघवगढ़ के विरुद्ध ले जाकर उसे जीत सके। यहाँ आप जो देख रहे हैं ना, इसका कहने का मतलब यह है कि ये जो सेना होती है ये विजय राघवगढ़ के जो नेटिव सैनिक रहते हैं उनकी रहती है और सरजू प्रसाद किसी भी प्रकार से निकलकर भाग जाते हैं। मतलब यहाँ पे सैनिक जो है ये अंग्रेजों की तरफ मिल जाते हैं, पूरी सेना इनके साथ रहती है, लेकिन उसमें से कुछ सैनिक जो है वो उनके अंदर फूट पड़ जाती है और अंग्रेजों का साथ देते हैं। अंत में अंग्रेज यहाँ फिर से हावी हो जाते हैं और इसके बाद सरजू प्रसाद जो है ये भागने के लिए विवश हो जाते हैं और फकीर का वेश बनाकर ये भटकते रहते हैं। अठारह सौ चौंसठ में अंग्रेज इन्हें पकड़ लेते हैं और उसके बाद जब पकड़ लेते हैं तो जबलपुर ले जाके लंबे समय तक कैद कर लेते हैं, विद्रोह करने का अभियोग चलाया जाता है और उसके बाद इन पे आरोप लगाया जाता है कि तहसीलदार जो मीर साबित अली थे उनकी हत्या में ये भागीदार हैं और इन सब अपराधों को सिद्ध करके इन्हें निर्वासन का आदेश दिया जाता है, मतलब आजीवन ये देश से निकाल दिए जाते हैं, ऐसा इन्हें यहाँ दंड प्राप्त होता है और इनकी जितनी भी संपदा होती है उसको जब्त कर लिया जाता है। और ये जो दंड आज्ञा थी इसका पालन करना उनके, उनके ऊपर लाजमी था, लेकिन यहाँ पर जो सरजू प्रसाद सिंह हैं वो क्या करते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं, क्योंकि इस प्रकार का काम करना उनके स्वाभिमान से परे था। और इस प्रकार से स्वतंत्रता संग्राम के बलिदानियों में वो शुमार हो जाते हैं। विजय राघव राघवगढ़ जो क्षेत्र है इसको जब्त कर लिया जाता है और जबलपुर जिले की जो मड़वारा तहसील है उसका एक हिस्सा बना दिया जाता है। तो इस प्रकार से ये क्षेत्र अंग्रेजों के कंट्रोल में आ जाता है। तो यहाँ पर आपने देखा, आगे बढ़ते हैं, यहाँ रानी अवंतीबाई को देख लेते हैं, फिर आगे चलते हैं। देखिए, मंडला जिले के स्वतंत्रता आंदोलन के वीर सेनानियों में रामगढ़ की रानी भी थी। यद्यपि वह झांसी की रानी से कम प्रख्यात है, मतलब लक्ष्मीबाई जितनी कीर्ति तो नहीं है, लेकिन फिर भी चर्चा है और चर्चा उल्लेखनीय है। उन्होंने मातृभूमि के प्रति जिस प्रेम और शौर्य का प्रदर्शन किया उसके कारण उन्हें हमारे देश की महानतम वीरांगनाओं में स्थान मिलना चाहिए। रामगढ़ मंडला जिले की पहाड़ी में स्थित एक छोटा सा नगर है और वहां पर गढ़मंडला के राजाओं के अधीन एक राजपूत सामंत सौ गांवों की अपनी छोटी सी जागीर के साथ राज्य करता था। मतलब यहाँ पर शासन मूल रूप से गढ़मंडला वाले क्षेत्र का ही था। या आपने पीछे रानी दुर्गावती के बारे में देखा है और उनके अधीन छोटे छोटे सामंत हुआ करते थे। तो ये वाला जो एरिया था यानी रामगढ़, ये उसी हिस्से का एक भाग कहा जा सकता है और यहाँ पे जो सामंत थे उनकी कुछ सौ गांवों की रियासत थी और इस जागीर पर वो शासन कर रहे थे। रामगढ़ के राजाओं में यानी सामंतों में अंतिम था लक्ष्मण सिंह, जिसका कि 1850 में देहांत हो जाता है और उनका एकमात्र पुत्र, मतलब उनके एकमात्र पुत्र जो थे वो विक्रम सिंह, विक्रमजीत सिंह थे। ये उनके उत्तराधिकारी होते हैं। लेकिन विक्रमजीत सिंह जो थे ये दिमागी तौर पे स्वस्थ नहीं थे, मतलब ये मेंटली कुछ डिस्टर्ब थे और उनके मतलब जब दिमागी तौर पे स्वस्थ नहीं है तो शासन कैसे करेंगे, इसलिए शासन के लिए अयोग्य सिद्ध होते हैं। ये अंग्रेजों का घोषित किया हुआ है, मतलब वो कितने अस्वस्थ थे ये कोई नहीं जानता। अंग्रेजों की घोषणा थी कि भाई वो मानसिक रूप से बीमार हैं।
और ऐसे में अंग्रेज सरकार पूरे शासन का प्रबंध अपने हाथ में ले लेती है। ये मौका तलाशते रहते थे कि कैसे भी मौका मिले और हम कब्जा जमाएं। और वहां पर एक तहसीलदार को नियुक्त कर दिया जाता है और राज परिवार के भरण पोषण के लिए वार्षिक पेंशन बांध दी जाती है कि भाई आपको इतना दे दिया जाएगा, उसी में अपना खर्चा पानी चलाइए। यह व्यवहार बहुत ही ज़्यादा धांधलीपूर्ण था, क्योंकि रानी यानी राजा लक्ष्मण सिंह की पत्नी ये रामगढ़ के लिए अत्यंत योग्य और विज्ञ महिला थी और यह अपने पति के नाम पर नहीं तो पुत्र के नाम पर शासन प्रबंध चला सकती थी। पहले के समय का एक दुर्भाग्य था, ये भारतवर्ष में देखा गया कि कोई महिला जो है वो सिंहासन पर अपनी स्वेच्छा से या एकदम से अपनी रानी की हैसियत से नहीं बैठ पाती थी, उसे किसी पुरुष के अधीन ही शासन करना पड़ता था, चाहे वो उसका अल्पवयस्क या दुधमुहा बेटा ही क्यों ना हो। तो ये बड़ी ही विडंबना थी। खैर, अब इसके बाद देखिए यहाँ पर ये रानी जो अवंतीबाई है ये सर्वथा योग्य थी। अगर ये प्रशासन अपनी मुट्ठी में ले ले तो फिर अंग्रेज यहाँ पर कुछ कर नहीं पाते, लेकिन इनकी मजबूरी ये थी कि अपने पुत्र के नाम पे शासन का प्रबंध कर सकती थी। लेकिन सारा विरोध यहाँ व्यर्थ जाता है, क्योंकि उस समय राज्य हड़पने की फिरंगी नीति अपनी चरम सीमा पर थी। आप देख लीजिए ये समय कौन सा है, 1850 के आसपास का है, ये डलहौजी का समय है। 1850 यानी 1850 से लेकर आप 1856 तक चले आइए तो बीच का जो पूरा समय है इसमें ब्रिटिश साम्राज्य का बहुत तेजी से फैलाव होता है। असल में लॉर्ड डलहौजी को ब्रिटिश साम्राज्य का वास्तविक विस्तारक कहा जाता है, संस्थापक नहीं। तो विस्तार करने का काम इसने बहुत तेज तरीके से किया था और इसके बाद कैनिंग आता है। तो यहाँ आप देख लीजिए डलहौजी के समय में ये फिरंगी नीति जो विलय वाली थी अपनी चरम सीमा पर थी, लेकिन रानी इतनी आसानी से घुटने टेकने वाली नहीं थी। और जब घुटने नहीं टेकेंगे तो बगावत करेंगे और बगावत होती है। तो यहाँ आप देख लीजिए उसने अपने विद्रोह से, यहाँ देख लीजिए विद्रोह और प्रदर्शन को व्यर्थ जाते देखा और उसके बाद अपने मन की करने का निश्चय बनाया। मतलब उन्होंने सोचा कि अब किसी की नहीं सुनेंगे, हम अपने मन की करेंगे। और रामगढ़ से अंग्रेजों द्वारा नियुक्त तहसीलदार को निकालकर भगा दिया। ये उनकी बहादुरी थी। और अपने राज्य का शासन सूत्र जो था वो अपने हाथ में ले लिया। यहाँ तक कि अवंतीबाई ने उस समय जो यहाँ के दकियानुसी लोग थे, मतलब ऐसा नहीं था कि अंग्रेज ही सताते थे, जो एक स्त्री होती थी उसको आसपास भी सताने वाले लोगों की तत्काल में कम, कोई कमी नहीं रहती थी। वो लोग अंगुलियां उठा, उठाते थे कि अब तुम्हारे पति मर गए हैं, अब तुम्हें सिर मुड़ाकर काशीवास करना चाहिए, जाकर तीर्थ यात्रा करो, भले ही, भले ही राज्य जो है वो गर्त में चला जाए। आपने मणिकर्णिका फिल्म देखी है तो उसमें जो उसका क्लाइमेक्स है वो तो बहुत ही नाटकीय है, मतलब वो वास्तविक अंत नहीं है, लेकिन उसमें बीच में दिखाया जाता है कि रानी लक्ष्मीबाई के जब पति का देहावसान हो जाता है तो उनके ऊपर ये दबाव बनता है कि भाई आप एक विधवा का वेश धारण करके संन्यास आश्रम ग्रहण करिए, क्योंकि वही आपकी नियति है, ये राज्य वाज्य आपके वश की बात नहीं है। तो इस प्रकार की जो धारणाएं हैं वो हर महिला पर थोपी जाती थी, भले ही वो एक पुरुष से कहीं ज़्यादा योग्य सिद्ध न हो। तो इसे आप देख लीजिएगा। यहाँ पर कहा गया कि उन्होंने शासन सूत्र जो था वो अपने हाथ में ले लिया और कुछ समय पश्चात ही गढ़मंडला के उस राजवंश के अंतिम प्रतिनिधि राजा शंकर शाह को जबलपुर में दिए गए निर्दय मृत्युदंड का समाचार सुना, जिसके कारण कभी उसका रामगढ़ राज्य अस्तित्व में आया था। शंकर शाह जो थे उन्हीं के अधीन ये रामगढ़ एक रियासत थी या जागीर थी। तो यहाँ पे जो मालिक थे या करता धरता थे उन्हीं को इस, इस प्रकार से मौत के घाट उतार दिया जाता है। तो ये अन्याय उन्हें सुनने के लिए मिलता है। इसके बाद गढ़मंडला के राजाओं के इस वंश के साथ किए गए आचरण की तुलना यहाँ पे अगर की जाए तो ये काफ़ी नृशंस प्रतीत होती है और तुरंत जिले के ठाकुरों और मालगुजारों से रानी ने संपर्क स्थापित किया और इस प्रकार के अन्याय को सहन करने के स्थान पर शस्त्र धारण करने के लिए प्रेरित किया। रानी सैनिक वेश धारण करके हाथ में तलवार लेकर स्वयं अपने सैनिकों के साथ रण क्षेत्र में नेतृत्व करती थी और पड़ोस के अनेक जमींदार जो थे उन्होंने इन्हें सहायता का वचन दिया था। तो मतलब ये अपनी सेना इकट्ठी कर रही थी। एक अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन को मंडला की सेनाएँ रामगढ़ की ओर बढ़ती हैं और इस सेना के नायक जो रहते हैं वो लेफ्टिनेंट वॉर्टन है। यहाँ आप देख रहे हैं, और दो ओर से ये हमला करता है, मतलब दो तरफा हमला, एक तो सामने से एक पीछे से। तो ये जो रणनीति होती है इसमें सेना बीच में घिर जाती है और वही रानी के साथ भी होता है। मतलब रानी और उनकी सेनाएँ जो है वो जमी नहीं रह पाई और उन्हें किला खाली करना पड़ा। वे पास के जंगलों में चले गए और रानी अंग्रेजों के शिविर पर निरंतर आक्रमण करती रही, पर परंतु उनमें से एक आक्रमण जो है वो घातक सिद्ध होता है और उसमें वो देखती हैं कि वह घिर गई हैं और अंत में फिर क्या होता है आप जानते ही हैं। तो ये पूरी कहानी है इस प्रकार से। तो जो महान व्यक्तित्व मध्य प्रदेश से जुड़े हुए हैं उनको आप जानते रहिए। इसके बाद अगला जो है वो नरसिंहपुर है, इसे देख लीजिएगा। तो अठारह सौ सत्तावन के अंत तक नरसिंहपुर की घटनाएँ भी विद्रोहियों के काफी अनुकूल दिखाई देती हैं। नरसिंह, नरसिंहपुर जिला जो है इस पर तीन ओर से हमला होता है। उत्तर में पठान बंदूकची होते हैं और उनके कुछ अनुयायी रहते हैं जो कि भोपाल का नवाब जो अली खां था उसका सपोर्ट करते हैं। मतलब ऐसा आप देख रहे हैं। तो यहाँ पे जो पठान बंदूकची हैं यानी बंदूकधारी पठान थे वो आकर भोपाल के नवाब अली खां को सपोर्ट करते हैं और अली खां क्या करते हैं, ये अंग्रेजों के खिलाफ उठकर खड़े हो जाते हैं और उन्होंने तेंदुखेड़ा और बिलथारी पर आक्रमण किया। 1842 में विद्रोह का प्रसिद्ध नेता मेहरबान सिंह नरसिंहपुर से केवल 15 मील दूरी पर स्थित हीरापुर की ओर बढ़ता है और पश्चिम जिला जो था वहां पे दक्षिण पश्चिम भाग जो था वहां सेनाओं को दबाया गया। मतलब ऐसा होता है कि जब सेनाएं आगे बढ़ती हैं तो अंग्रेज सामने से आक्रमण करते हैं और इन्हें भरसक दमन का प्रयास करते हैं, दबाने का प्रयास करते हैं। जबलपुर के बरगी परगने में ये इकट्ठी हो जाती हैं और उसके बाद आप देख रहे हैं कि डिप्टी कमिश्नर कप्तान टेनन, जिन्हें कि कुछ माह पूर्व गेहूं की रोटियां बांटे जाने की सूचना मिल चुकी थी। रोटी बांटने का मतलब आप समझ रहे हैं, कमल का फूल और रोटी बांटना ये क्रांति का प्रतीक होता था, तो वही चीज़ है। और ये सूचना मिल चुकी थी और वो इस घटना को बहुत अच्छे मतलब बहुत रुचि लेकर नहीं देख रहा था। वो सोच रहा था कि एक सामान्य सा विद्रोह है, लेकिन अब देखता है कि विद्रोही जो है वो बहुत ज़्यादा मतलब बगावती हो गए हैं। तो ऐसी स्थिति में अंग्रेज सेना सतर्क हो जाती है। अब देखिए यहाँ पर मामूली सी दिखने वाली वस्तुओं में फूट पड़ रही थी और जो शक्तियां हैं उनके प्रतिरोध को दबा पाना काफ़ी कठिन काम था। और अंत में होता यह है कि जो यहाँ पे स्थायी प्रशासन अंग्रेजों का होता है उसमें एक कप्तान तुली आते हैं और उन्होंने सोनार नदी को पार करके जो एकत्रित सेनाएं यहाँ पर इकट्ठा होकर बगावत कर रही थी उनको पराजित करने का काम किया। तो कुल मिलाकर ये दो अफसर यहाँ पर दिखाई देते हैं, एक तो टेनन है, दूसरा तुली है। दोनों ने मिलकर नरसिंहपुर जिले का ये जो विद्रोह था इसको अंत में समाप्त कर दिया और कुल मिलाकर अठारह सौ सत्तावन का जो नवंबर मास है वहां तक आते आते ये विद्रोह समाप्त हो चुका था। लेकिन उठता है यही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो यहाँ तक हमने इस लेक्चर को कंप्लीट किया है। कहानी आगे जारी है, तब तक के लिए नमस्कार।